हैलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज मैं आप लोगों को साहित्य सागर पुस्तक के पद्य भाग के प्रथम पाठ को पढ़ा रही हूँ। यह साहित्य सागर पुस्तक जो है वह ICSE बोर्ड द्वारा, यानी ICSE बोर्ड के विद्यालयों में क्लास नाइन और टेन में पढ़ाई जाती है। तो साहित्य सागर पुस्तक के पद्य भाग का जो प्रथम पाठ है वह है साखी, और यह साखी किनकी है? कवि कबीरदास जी की। तो इस साखी के अंतर्गत आपको पांच दोहे को पढ़ना होता है। तो आज मैं आप लोगों को इन्हीं पांच दोहों के कठिन शब्दों के अर्थ को बतलाऊंगी और प्रत्येक दोहे की मैं आपके सामने व्याख्या प्रस्तुत करूंगी, ताकि आपको कबीरदास की साखी अच्छी तरह से समझ में आए और परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों का जवाब आप अच्छी तरह से लिख पाएँ। तो बिना देर किए मैं आप लोगों के सामने कबीर की साखी के प्रथम दोहे को पढ़कर सुनाती हूँ, जो इस प्रकार से है। गुरु गोविंद दोऊ खड़े, काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने, जिन गोविंद दियो बताए। तो चलिए अब इसके कठिन शब्दों के अर्थ को एक बार देख लें। तो कठिन शब्दों के अर्थ, गुरु यानी शिक्षक, जो हमें शिक्षा देते हैं, जो गुरु हमसे बड़े होते हैं। गुरु का अर्थ होता है जो अंधकार को दूर करे, उसे भी गुरु कहा जाता है। गुरु यानी श्रेष्ठ। गोविंद ईश्वर भगवान परमात्मा। दो यानी दोनों, काके अर्थात किसको, लागू माने लगे, पाए माने पैर, बलिहारी अर्थात न्योछावर करना, समर्पण होना, समर्पित होना, आपनो यानी स्वयं खुद, जिन माने जिन्होंने, दियो माने देना, बताए मतलब बतलाना।
तो चलिए अब मैं कविता अर्थात साखी के जो दोहे हैं, जिन दोहे को मैंने पढ़कर अभी आपको सुनाया है, उसके अर्थ को मैं समझाती हूँ। देखिए, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दियो बताए। यहाँ पर कबीरदास जी ने गुरु के महत्व पर प्रकाश डाला है। उनके अनुसार इस संसार में यदि कोई श्रेष्ठ है, कोई महान है, कोई बड़ा है, तो वे गुरु हैं। उन्होंने गुरु को इतना अधिक महत्व दिया है कि उन्हें ईश्वर से भी महान माना है। हम लोग भगवान को बड़े मानते हैं, उन्हें महान मानते हैं, लेकिन कबीरदास जी ने गुरु को सबसे महान माना है। और वे क्या कहते हैं देखिए, गुरु गोविंद दो खड़े। वे कहते हैं कि यदि उनके सामने गुरु यानी शिक्षक, गोविंद अर्थात ईश्वर, दोनों अगर खड़े हों, यदि उनके सामने उनके समक्ष गुरु भी खड़े हों और ईश्वर भी खड़े हों, तो वे क्या करेंगे? काके लागू पाए। तो स्वाभाविक रूप से प्रश्न उठता है कि हमें किसके पैर पहले छूना चाहिए, यानी किसको सम्मान देना चाहिए। तो हम सभी सोचते हैं ईश्वर सबसे महान है, हमें ईश्वर के पैर छूना चाहिए, लेकिन कबीरदास जी ऐसा नहीं कहते हैं। वे क्या कहते हैं देखिए, बलिहारी गुरु आपनो। कबीरदास जी गुरु के प्रति समर्पित होते हैं, अपने आप को न्यौछावर करते हैं, अर्थात गुरु के चरण छूते हैं, गुरु को श्रेष्ठ मानते हैं, क्योंकि जिन गोविंद दियो बताए, जिन्होंने गोविंद यानी ईश्वर यानी परमात्मा तक पहुंचने का मार्ग, परमात्मा की पहचान करवाई है, तो परमात्मा तक पहुंचने का रास्ता गुरु ही दिखलाते हैं। इसीलिए गुरु ही महान है। गुरु हमें अंधकार से निकालकर उजाले की ओर, प्रकाश की ओर ले जाते हैं। जीवन में आने वाले मुसीबतों और संकटों का सामना हम कैसे करें, यह बतलाते हैं। इसलिए जो गुरु महान है। उन्होंने एक जगह कहा भी है, हरि रूठे गुरु ठौर है, गुरु रूठे ठौर नाही। अर्थात अगर आपसे ईश्वर रूठ जाए तो गुरु आसरा है आपका, गुरु सहारा है। गुरु के माध्यम से, गुरु की सहायता से आप पुनः ईश्वर तक जा सकते हैं। लेकिन अगर गुरु रूठ गए तो फिर कोई सहारा नहीं है।
ऐसे भी देखिए, एक साधारण सी बात है जो मैं हमेशा बच्चों को कहती हूँ कि आप जब किसी मुसीबत में पड़ते हैं तो आप ईश्वर के समक्ष जाकर गिड़गिड़ाते हैं, प्रार्थना करते हैं। यदि आप ईश्वर को ईश्वर समझकर प्रार्थना कर रहे हैं तो मुझे यह मालूम नहीं कि आपकी समस्या का समाधान होगा भी कि नहीं, लेकिन यदि आप अपनी समस्या को लेकर अपने किसी गुरु के समक्ष जाते हैं जो सच में गुरु हो, जो सच में महान हो, तो आप देखिएगा कि आपकी समस्या का समाधान चुटकियों में हो जाएगा, क्योंकि वे ऐसा उपाय बताएंगे जिनसे आपकी सारी समस्या छूमंतर हो जाएगी। तो मैं ये नहीं कहती हूँ कि ईश्वर को माने नहीं, ईश्वर को स्वीकार ना करें, किंतु ईश्वर को भी हम कब मानते हैं? ईश्वर को उस रूप में मानते हुए एक श्रेष्ठ हैं गुरु के रूप में। जैसे कहते हैं ना, शिव जो है परम गुरु हैं, ऐसा माना गया है। तो गुरु जो है सबसे महान है, सबसे श्रेष्ठ है। इसी बात को कबीरदास जी ने अपने इस दोहे में स्पष्ट किया है। तो चलिए अब बढ़ती हूँ साखी पाठ के दो नंबर दोहे की तरफ, जो इस प्रकार से है। तो दो नंबर दोहा मैं आपको पढ़कर सुनाती हूँ। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, प्रेम गली अति सांकरी, जामे दो न समाही। अब चलिए कठिन शब्दों के अर्थ को मैं बतलाती हूँ। कठिन शब्दों के अर्थ, मैं यानी अहंकार। जब मनुष्य के अंदर अहम भाव आ जाए तो उसे क्या कहते हैं? मैं भाव। क्योंकि जब हम मैं शैली में बात करते हैं तो सिर्फ अपनी बात करते हैं, और जब हम कह के कहते हैं तो हम सबके लिए, सबकी तरफ सोचते हैं, सबके लिए सोच कर कोई बात कहते हैं। हरि यानी ईश्वर, नाही यानी नहीं, गली यानी रास्ता, अति माने बहुत, सांकरी संकीर्ण, तंग, जामे जिसमें, समाही यानी समा जाना। देखिए, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, प्रेम गली अति सांकरी, जामे दो न समाई। यहाँ पर कबीरदास जी ने इस बात को साफ साफ रूप से, स्पष्ट रूप से कहा है कि जब तक हमारे हृदय में अहंकार का निवास रहेगा तब तक हमें ईश्वर की प्राप्ति नहीं होगी। यानी ईश्वर को पाने के लिए आपको अहंकार का परित्याग करना ही होगा।
देखिए, जब मैं था, यानी मैं यानी अहंकार, जब तक हमारे हृदय में अहंकार की भावना थी, तब हरि नहीं, तब तक हमारे हृदय में ईश्वर का निवास नहीं था। अब हरि है मैं नाही, अब हमारे हृदय में ईश्वर का निवास है, क्योंकि अब अहंकार समाप्त हो गया है। प्रेम गली अति सांकरी, उन्होंने बतलाया है कि प्रेम का रास्ता यानी ईश्वर तक पहुंचने का जो रास्ता है वह है प्रेम का रास्ता। संपूर्ण मानवता के साथ प्रेम, संपूर्ण सृष्टि के साथ प्रेम। तो ये जो प्रेम का रास्ता है ये बड़ा ही संकरा है, तंग है। जामे दो न समाये, जिसमें दो वस्तु यानी अहंकार और ईश्वर एक साथ समा नहीं सकते। जैसे कहते हैं ना, एक म्यान में एक ही तलवार होती है, दो तलवार हम नहीं रख सकते। ठीक इसी तरह से हमारा हृदय जो है उसमें चाहेंगे कि ईश्वर का निवास हो तो हम अहंकार को अपने हृदय में स्थान नहीं दे पाएंगे, क्योंकि अहंकार को यदि आपने अपने हृदय में स्थान दे दिया तो ईश्वर को आप वहाँ नहीं पाएंगे। ईश्वर तभी हमारे हृदय में रहेंगे जब हमारा हृदय जो होगा साफ स्वच्छ होगा, दया ममता सहानुभूति की भावना होगी। लेकिन अगर अहंकार होगा, अगर हम स्वार्थी होंगे तो हमारे हृदय में कभी भी ईश्वर का निवास नहीं होगा। तो ये है इस साखी का अर्थ। अब चलिए कबीरदास जी की तीसरी साखी को पढ़ते हैं। अच्छा, कबीरदास की तीसरी साखी। काकर पाथर जोरी के मस्जिद लई बनाए, ताचड़ी मुल्ला बांग दे, क्या बहरा हुआ खुदा। अब चलिए कठिन शब्दों के अर्थ को देख लें। काकर यानी कंकड़, पाथर यानी पत्थर, जोरी के, जोरी के यानी जोड़कर, बनाए यानी बनाना, ता मने उस पर, मुल्ला यानी मौलवी, बाग मने जोर जोर से चिल्लाना, खुदा यानी ईश्वर। तो यहाँ पर कबीरदास जी ने समाज में फैले हुए धार्मिक बाह्याडंबर का विरोध किया है। आप सभी जानते हैं कबीरदास जी जिस युग में थे उस युग में हिंदू मुसलमानों के बीच काफ़ी भेदभाव फैला हुआ था। सभी अपने अपने को श्रेष्ठ मानते थे। हिंदू भी स्वयं को श्रेष्ठ मानते थे और मुसलमान भी स्वयं को श्रेष्ठ मानते थे और आपस में लड़ते रहते थे। तो कबीरदास जी ने एक समाज सुधारक के रूप में हिंदू और मुसलमान दोनों की बुराइयों को दूर करने का प्रयास किया है। दोनों के धार्मिक बाह्याडंबरों को उन्होंने खराब बतलाया है, यानी उन्होंने दोनों ही धर्मों के बाह्याडंबर की निंदा की है। तो यहाँ पर उन्होंने क्या कहा है, देखिए, कांकर पाथर जोरी की, कि कंकड़ और पत्थर को जोड़कर मस्जिद लई बनाए, मस्जिद को बना लिया जाता है। ताचड़ी मुल्ला बाग दे, और उसके बाद क्या होता है कि मौलवी जी जो है ऊपर चढ़ते हैं और ज़ोर ज़ोर से ईश्वर को पुकारते हैं, ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर पुकारते हैं, क्या बहरा हुआ खुदा है? तो कबीरदास जी प्रश्न करते हैं, आप ऐसा क्यों करते हैं? क्या खुदा, अल्लाह, ईश्वर बहरा है? कहने का तात्पर्य यह है कि ईश्वर का निवास हर जगह है, ईश्वर सबकी बात सुनते हैं। अगर आप ईश्वर को मन ही मन स्मरण करेंगे तो भी ईश्वर सुन लेंगे, तो उन्हें इतने जोर जोर से पुकारने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये है कबीरदास जी की साखी नंबर तीन का अर्थ। अब चलिए कबीरदास जी की चौथी साखी की तरफ बढ़ते हैं। कबीरदास जी की चौथी साखी है, पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, ताते ये चाकी भले पीस खाए संसार। कठिन शब्दों के अर्थ को देख लें एक बार। पाहन यानी पत्थर, पूजे यानी पूजा करना, हरि यानी ईश्वर, पहाड़ मने पहाड़, ताते मने इससे तो, चाकी मने चक्की यानी चक्की जिसमें आटा पीसा जाता है, खाए यानी खाना, संसार यानी जगत। देखिए यहाँ पर भी कबीरदास जी ने धार्मिक बाह्याडंबर का विरोध किया है। जैसे उन्होंने मुसलमानों को फटकारा, वैसे ही उन्होंने हिंदुओं के धार्मिक बाह्याडंबर की भी निंदा की है, उन्हें भी फटकार लगाई है। क्योंकि कबीरदास जी एक समाज सुधारक थे, वे कभी किसी से डरते नहीं थे, वे बड़े ही अक्खड़ और फक्कड़ स्वभाव के थे। वो जो देखते थे उन्हें जैसा अच्छा लगता था वो बोलते थे, वो निर्भीक स्वभाव के थे, वे क्रांतिकारी थे, वे समाज में परिवर्तन लाना चाहते थे। तो उन्होंने क्या कहा, देखिए, पाहन पूजे हरि मिले। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार जब पत्थर को पूजने से, यानी मूर्ति पूजा जो होती है, मूर्ति जो पत्थर से बनाई जाती है, उसके, उस पर व्यंग्य किया जा रहा है कि पाहन पूजे हरि मिले, कि पत्थर को अगर पूजने से ईश्वर की प्राप्ति होती है तो मैं पूजूँ पहाड़, तो, तो मैं पहाड़ को ही पूजना शुरू कर दूंगा, क्योंकि ताकि मुझे तो ईश्वर तुरंत मिल जाएंगे। यदि पत्थर को पूजने से ईश्वर मिलते हैं तो पहाड़ को पूजने से तो और जल्दी ईश्वर मिल जाएंगे। ताते ये चाकी भली पीस खाए संसार। तो कबीरदास जी कहते हैं तो चक्की तो उससे भी अच्छी है, चक्की भी पत्थर की बनी हुई, इसकी पूजा क्यों ना की जाए? इससे तो ये चक्की अच्छी है, क्योंकि चक्की का पीसा हुआ अनाज का जो होता है वो पूरा संसार खाता है, सबका पेट भरता है। तो हमें पत्थर को पूजने की क्या आवश्यकता है? अगर हम पत्थर की पूजा करना चाहें तो हम चक्की की पूजा करें, क्योंकि चक्की भी पत्थर की बनी है। तो हमें अगर चक्की की पूजा करेंगे तो हमें ईश्वर की प्राप्ति होगी। तो हमें जो है चक्की की ही पूजा करनी हो, कर लेनी चाहिए, पत्थर पूजने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये है कबीर की साखी के चौथे नंबर दोहा का अर्थ, जहाँ पर कबीरदास जी ने धार्मिक बाह्याडंबर का विरोध किया है। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि कबीरदास जी एक समाज सुधारक थे। उनके समय में हिंदू मुसलमानों के बीच काफ़ी वैमनस्य पड़ रहा था, काफ़ी विवाद होते रहते थे और कबीरदास जी चाहते थे कि दोनों धर्मों के लोग जो हैं आपस में मिलजुल कर एकता के साथ एक जगह रहे, और उन्होंने यही प्रयास किया है। दोनों धर्मों की बुराइयों की उन्होंने निंदा की है। अब चलिए कबीर की साखी के अंतर्गत जो पाँच नंबर दोहा है उसके तरफ आगे बढ़ते हैं। पाँच नंबर दोहा है, सात समंद की मसी करो, लेखनी सब बन राई, धरती सब कागद करो, हरिगुण लिखा ना जाए। कठिन शब्दों के अर्थ पर नजर डालें। समंद यानी समुद्र, मसी यानी स्याही, करो यानी करना, लेखनी यानी कलम, बनराई यानी जंगल, कागद यानी कागज। यहाँ पर कबीरदास जी ने ईश्वर के गुणों के बारे में बतलाया है कि ईश्वर के गुण इतने ज़्यादा हैं, अनगिनत गुण हैं कि आप लिखना भी चाहें तो उसे लिख नहीं सकते हैं। तो कैसे समझाया है देखिए, सात समुद्र की मसी करो। अगर आप सात समुद्र जो है उसकी स्याही बना लें, लेखनी सब बन रहा कलम, कलम क्या बन जाएगा, जितने जंगल की लकड़ियां हैं उनका आप कलम बना लें। सब धरती कागद करो, अब संपूर्ण धरती को आप कागज बना लें, हरिगुण लिखा ना जाए। और तब आप कोशिश करेंगे कि आप ईश्वर का गुण लिखेंगे तो भी आप पूरी तरह से नहीं लिख पाएंगे, क्योंकि ईश्वर इतने महान हैं, उनकी महिमा इतनी अपरंपार है, वे इतने करुणा के सागर हैं, दया के सागर हैं, कृपा निधि हैं, दीन दयालु हैं कि आप उनके गुणों का बखान लिख कर व्यक्त नहीं कर सकते हैं। भले ही आप सात समुद्र की स्याही बना लें, सारे जंगलों की लकड़ियों से कलम बना लें और धरती की कागज़ बना लें, किंतु ईश्वर का गुणगान आप लिखना चाहें तो चाह कर भी नहीं लिख पाएंगे, क्योंकि इतने अनगिनत गुण हैं कि उसका बखान करना असंभव है। तो यहाँ पर कबीरदास जी ने ईश्वर के गुणों की महिमा को बतलाया है।
तो उम्मीद करती हूँ कबीरदास की साखी के अंतर्गत जो पांच दोहे हैं उनका अर्थ आपको भलीभांति समझ में आ गया होगा। आप इस वीडियो को अपने सभी मित्रों में share अवश्य करें ताकि अन्य सभी मित्र आपके द्वारा भेजे गए या वीडियो को देखें और इस पाठ के संबंध में जो जानकारी मैंने दी है उसका लाभ उठाएं। वीडियो को like करें। जो बच्चे नए हैं वे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। मिलती हूँ एक नए वीडियो में, जिसके अंतर्गत मैं सूरदास के पद की व्याख्या प्रस्तुत करूँगी। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।